उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रयासों से कैलाश मंदिर से दाऊजी तक नए मार्ग का निर्माण हो रहा है। इस सड़क के बनने से आगरा से बलदाऊ की दूरी कम हो जाएगी, जिससे क्षेत्रीय व्यापार और तीर्थ यात्राएं तेज होंगी। नया मार्ग दाऊजी और रमन रेती जैसे तीर्थ स्थानों के दर्शन करने वाले भक्तों के लिए वरदान साबित होगा।
इस वक्त हम मौजूद हैं बलदेव मार्ग पर, जो सिकंदरा से कैलाश मोड़ पर आ, कह सकते हैं कि कैलाश से बलदेव मार्ग पर देखने को मिलता है। आ, जिस तरह से देखा जा रहा है कि अब ये पहली बार रोड बनते हुए देखने को मिल रहा है। जिस तरह से हमारे साथ यहाँ पर कुछ आ, जो राहगीर हैं उनसे बात करेंगे कि किस तरह की सुविधाएं हैं, जल्दी ये मार्ग बन जाएगा। मैम, डेली निकलते हो यहाँ से?
नहीं सर, मैं तो आज ही आई हूँ।
आज ही आए हैं। कैसा रास्ता था?
सर रास्ता तो ख़राब ही है, कभी कभार आती हूँ मैं इधर से। जब से ये काम शुरू हुआ है तब से मैं कभी कभी आ जाती हूँ, उससे पहले तो सर बिल्कुल ही आने का मतलब नहीं था।
अच्छा, इससे पहले भी आते थे जब काम?
इससे पहले हाँ, काम शुरू नहीं हुआ था उससे पहले भी मैं एक बार आई थी, उसके बाद मैं दोबारा नहीं आई। मैं किसी दूसरे रास्ते से आती थी क्योंकि रास्ता बहुत ख़राब था।
अच्छा, रास्ता ख़राब है, अब रास्ता बन रहा है तो किस तरह की सुविधाएं देखने को मिलेंगी, अच्छा लगेगा?
सर रास्ता बन जाएगा तो सुविधाएं तो हो ही जाएंगी। जैसे अभी क्या है कि इस रोड से कोई नहीं जाना चाहता क्योंकि रोड ख़राब है। पाँच या दस किलोमीटर दूर होके उधर से रोड है, वहाँ से लोग जाते हैं। अब रोड बन जाएगा तो सर सुविधा तो ये है कि जो उधर से जा रहा है वो उधर से चक्कर लगा के क्यों जाएगा, इधर से जाएगा और हमारे समय की भी बचत होगी। प्लस हम लोग स्कूटी वगैरह से जाते हैं तो बहुत परेशान हो जाते हैं, दोची वाला रास्ता होता है, तो अब रास्ता सही हो जाएगा तो वो भी दिक्कत नहीं रहेगी सर।
सर्विस करते हैं आप
जी सर।
तो यहाँ से दिक्कत नहीं होती है काफ़ी?
हाँ, दिक्कतें तो हैं ही सर, रोड ख़राब होंगे तो दिक्कतें तो बहुत ज़्यादा होती हैं और विशेषकर हम जैसे लोग जो सर्विस मैन है जिन्हें डेली जाना है उनके लिए तो सर बहुत समस्याएं होती हैं। और इधर का जो क्षेत्र है सर, यहाँ के तो रोडों की स्थिति बहुत ही ज़्यादा ख़राब है।
तो देखा कि यहाँ से जो राहगीर हैं उनका भी मानना है कि जिस तरह से देखा जा रहा है, हमारे साथ क्षेत्रीय लोग भी मौजूद हैं, आइए उनसे बात करेंगे कि किस तरह का आ, जब ये रोड बन जाएगा किस तरह की सुविधाएं देखने को मिलेंगी। आ, अब रोड बनने वाला है, पहली बार रोड बन रहा है, ये क्या कहना चाहोगे इसको?
सर हमें तो बेहद खुशी है, पहली बार रोड बनना है और बहुत सी सुविधा है। अब देखो अब अभी लाइट फाइट की तो यहाँ है ही नहीं, आपके सामने ही है सारा। यहाँ पे कोई मतलब लट्ठा ही नहीं है। यहाँ से सात किलोमीटर तक कोई लाइट की कोई सुविधा नहीं है। हम लोग रहते हैं अपना दिया जला लेते हैं, गरीब आदमी हैं, हम भी मेहनत मजदूरी करते हैं, कोई पैसा तो है नहीं कि कोई सरकारी नौकरी है हमारी, ऐसा भी नहीं है कुछ। ये जो छप्पर डाल रखा है इसमें रह रहे हैं अपना बस, और क्या। और जैसे हम कभी सामान फामान बेचने जाते थे अपने जो लौकी वगैरह हम कर लेते थे तो उनको बेचने जाते थे तो कई बार तो हमारा नुकसान भी काफ़ी हुआ है। जैसे हम गिर जाते थे रोड पर और बहुत जब बरसात हो जाती थी तो इस पर निकलना भी नहीं, और रास्ता यही है और दूसरा कोई रास्ता ही नहीं है। ये मतलब कैलाश मार्ग और ये इस पर मतलब गांव भी है, जैसे सेहत गांव में अपना नेरा गांव है, फिर आज से उससे आगे जमुना नगर है, उससे आगे बरौली है, बरौली से आगे मंगना है, क्या समय फिर।
ये समझ लो वहाँ तक दाऊजी तक बहुत से गांव हैं। हाँ हाँ,
तो क्या वजह थी इतने सालों से ये रोड नहीं बनना था? आ, कह सकते हैं कि कैलाश से चंद कदमों ही मतलब चंद बीस मिनट के रास्ते में आप दाऊजी महाराज जो तीर्थ स्थान है वहाँ पहुँच जाएंगे। उससे आगे महावन है और चौरासी खंबा है, रमन रेती है, कई ऐसी जगह हैं, प्राचीन स्थल हैं यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो क्या लगता है कि ये मार्ग बहुत पहले बन जाना चाहिए, क्यों नहीं बना?
ये सर ऐसा है ना, थोड़ी सी दिक्कत क्या आती है कि जैसे यहाँ के जो भी सांसद वगैरह हैं, जो भी हैं, उन्होंने कभी इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया। जैसे यहाँ से सांसद है अपने पूरन प्रकाश जी, उन्होंने भी कभी ध्यान नहीं दिया इसमें। अब उन्होंने ध्यान दिया तो वो काम भी करा रहे हैं। हाँ, मतलब इधर से ये लोग जाते आते नहीं थे और कभी भी इस रोड पर ऐसा ही ज़्यादातर इस पर मकान नहीं बने हुए थे। इससे कारण में वो पहले पुल भी नहीं था, अब पुल बन गया गंगा जल वाला, तो उन लोगों ने ध्यान दिया। अब देखो मेहरबान हो रहे हैं, बनवा रहे हैं, अच्छी बात है।
अच्छा, जिस तरह से रास्ते का यानी जिस तरह से निर्माण चलेगा अब देगा तो स्ट्रीट लाइट भी लगेंगी यहाँ पर, तो कुछ अच्छा।
ये, ये अब लाइट के मामले में तो सर मैं छोटा आदमी मजदूर हूँ, मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ इस चीज़ में, क्योंकि मैं इतना गरीब आदमी हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकता। दूसरी बात यह है कि मैं बोल भी नहीं सकता हूँ लाइट के मामले में, क्योंकि लाइट तो हमारे इस क्षेत्र में काफ़ी साल पहले आ चुकी थी, परंतु इस रोड पर कोई भी लाइट की सुविधा नहीं है। बहुत सी भी सुविधा ऐसी नहीं है जो नहीं मिलती यहाँ पर, हम लोगों को भी नहीं मिलते। हमारे बाढ़ क्षेत्र में हमारे मकान डूब गए, मकान बैठ गए, हमारे सारे काम हो गए थे, मीडिया ने भी सारे काम किए, पर आज तक हमको कोई सुविधा वाला कोई चीज़ हमको नहीं मिला, नहीं मिला।
कोई सुविधा नहीं। अच्छा, बरसातों के दिनों में यहाँ क्या स्थिति रहती थी?
यहाँ पे बरसातों में हमारी जो बहन बेटियाँ जैसे पैदल जाती थी, स्कूल में पढ़ने जाती थी, कोई बाहर का यहाँ से जाता नहीं है सिकंदरा क्षेत्र में, और यहाँ पे कोई स्कूल भी ऐसा कोई बढ़िया स्कूल है भी नहीं, ना तो कोई प्राइवेट है ना सरकारी है। सरकारी में मेरे बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए, उसमें भी कोई सुविधा नहीं है। दो साल हो गई, कोई किताब कॉपी लागू पैसा कहूँ आज तक हमें नहीं मिले। पता नहीं यहाँ के मैडम खा जाती हैं, क्या होता है, भगवान मालिक है। किसी से शिकायत कर नहीं सकते क्योंकि नॉलेज ही नहीं है, जानते ही नहीं है सर, हम अनपढ़ आदमी, बिल्कुल अंगूठा टेक। हाँ, काना मेरा नाम है सर, और क्या करें।
तो जिस तरह से देखेंगे हमारे साथ और भी राहगीर हैं, इनसे बात करेंगे। सर, आ, पहली बार ये रोड बनना है, डेली आते जाते हैं, तो कैसा लगेगा अब ये रोड बन जाएगा? क्या मतलब टाइम के साथ साथ अपनी फ्यूल की भी बचत होगी?
हाँ बहुत ज़्यादा शॉर्ट पड़ जाएगा दाऊजी के लिए पर ये बन तो जाए बहुत साल हो गए भाई बना नहीं है ये कब बनेगा पता ही नहीं इसका।
अच्छा,
टाइम पीरियड कब ख़त्म होगा गिट्टियों में आते आते परेशान है।
कितने समय से आ रहे हैं?
हमें हो गए चार पाँच साल हो गए।
चार पाँच साल से
लगातार आ रहे हैं।
लगातार आ रहे हैं। कितना समय लगता है यहाँ
कहाँ से?
जब आप यहाँ से जाते हैं?
एक घंटा लग जाता है मेरे को।
एक घंटा लग जाता है, लेकिन दूरी तो वो काफ़ी कम है ना।
कहाँ भी रोड सही हो जाए ना तो तो जो बजट है वो बराबर हो जाए लेकिन अब दूरी तो कम है लेकिन रोड ख़राब है तो टाइम तो उतना ही लग जाता है।
बंद।
रोड जल्दी बन जाए तो कुछ बेनिफिट हो।
तो देखा कि यहाँ से गुजरने वाले लोगों का भी कहना है कि जिस तरह से जितनी जल्दी ये रोड बन जाएगा तो यहाँ के गांव के साथ साथ यहाँ के जो लोग हैं, जो राहगीर हैं, उनको भी काफ़ी सुविधाएं देखने को मिलेंगी। अपने साथी इकबाल के साथ गोपाल शर्मा, SEA NEWS AGRA.